हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं class-7 का chapter -4 में शब्द विचार लाई हूँ। ओके, मॉर्फोलॉजी इसको इंग्लिश में बोलते हैं, शब्द विचार। शब्द विचार भाई क्या है, शब्द विचार किसे कहते हैं? वर्णों के सार्थक और स्वतंत्र समूह को हम शब्द कहते हैं। वर्णों के सार्थक और स्वतंत्र समूह को हम शब्द कहते हैं। हाँ, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का टिक किया गया है। ओके, आप लोग बुक में कर लीजिएगा। फिर यहाँ बोला गया है वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को हम पद कहते हैं। पद किसे कहते हैं? वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को हम पद कहते हैं। हाँ, आप या, या फिर शब्द बोलिए या फिर पद, एक ही होता है। पद और शब्द एक ही, मतलब आशय एक ही होता है। तो वाक्य में जो प्रयुक्त शब्द होते हैं उनको हम पद कहते हैं या पद को हम शब्द कहते हैं। तो शब्द के कितने भेद होते हैं? शब्द के स्रोत के आधार पर और रचना के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, अर्थ के आधार पर चार भेद होते हैं। शब्द के चार भेद होते हैं। किस किस आधार पर है उसको बोला गया है। स्रोत के आधार पर शब्द के कितने यहाँ पर भेद होते हैं। यहाँ पर अब स्रोत के आधार पर शब्द के, यहाँ पर स्रोत के आधार पर हम तत्सम में संस्कृत पढ़ते हैं, फिर तद्भव पढ़ते हैं संस्कृत से बने, और फिर देशज, दूसरा नंबर चौथा में विदेशी भाषा, ये सारे आते हैं स्रोत के आधार पर शब्द। ओके, यहाँ पर हम आएंगे तत्सम और तद्भव। तत्सम शब्द किसे कहते हैं? जो संस्कृत से जो शब्द आते हैं उस तत्सम होते हैं, जो कि शुद्ध होते हैं। और तत्सम से जो शब्द आते हैं और वो जो वो जो बिगड़ा हुआ जो रूप रहता है, तत्सम का जो बिगड़ा हुआ रूप रहता है वो तद्भव कहलाता है। जैसे कि हम लोग पढ़ेंगे चंद्र, एक वर्ड होता है चंद्र और चांद। चंद्र क्या हुआ? यहाँ पर देखिए तत्सम और तद्भव शब्द दिया गया है। यहाँ पर क्या है? तत्सम शब्द है, चंद्र है, उलूक है, ये तत्सम शब्द है। ओके, और यहाँ पर तद्भव है, चांद जो तद्भव शब्द है, उल्लू तद्भव शब्द है, कपोत तत्सम है, वधु तत्सम है, कबूतर तद्भव है, बहु मतलब तत्सम का बिगड़ा हुआ रूप ये आपको तद्भव कहा जाता है। तस और तत्सम कहाँ से आए हैं शब्द? ये संस्कृत से आए हैं, जो कि शुद्ध होता है। देखिए यहाँ पर ना आप लोग बुक में पढ़िएगा तत्सम और तद्भव। तत्सम शब्द क्या है और उनके तद्भव शब्द कौन से हैं। ओके, और यहाँ पर भी वही है, ये सब बुक में पढ़ लीजिएगा। ओके, आ, यहाँ पर भी वही चीज़ है। देखिए तत्सम तद्भव है, देखिए ये सब तत्सम तद्भव है, सब पढ़ लीजिएगा बुक में।
और देश शब्द कौन कौन से हैं, विदेश शब्द कौन से हैं, अंग्रेजी से, अरबी से, फारसी से, पुर्तगाली से, तुर्की से, ये सारे शब्द हमारे जितने भी हिंदी में है ना, वो बहुत सारे शब्द जो है कि बाहर से आए हैं, तो उसको भी आप लोग देख लीजिएगा, इससे नॉलेज हो जाएगा। और रचना के आधार पर कितने शब्द के भेद होते हैं? रचना के आधार पर तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? रूढ़ शब्द हम उसे कहते हैं जो कि परंपरा से चले आ रहे हैं, जो शब्द लंबे समय से किसी अर्थ के लिए जाने जाते हैं किंतु उनके सार्थक टुकड़े नहीं हो सकते हैं, उसे हम रूढ़ कहते हैं। जैसे रोटी, पानी। रूढ़ शब्द क्या है कि उसके टुकड़े नहीं किया सकते, जो है वैसा ही रहेगा। यौगिक शब्द क्या होते हैं? दो या अधिक शब्दों अथवा शब्दांशों के योग से बने यौगिक कहलाते हैं। मतलब यौगिक शब्द में कि दो शब्द मिलकर एक नया शब्द बनाते हैं, उसे हम कहते हैं यौगिक शब्द। यौगिक शब्द दो शब्दों से मिलकर जो शब्द बनता है उसे हम यौगिक शब्द है। जैसे कि विद्या प्लस आलय, विद्यालय। यहाँ बहुत सारे शब्द हैं, घोड़ा प्लस सवार, घुड़सवार, रसोई प्लस घर, रसोई घर, पाठ प्लस शाला, पाठशाला, प्रयोग प्लस कक्ष, प्रयोग कक्ष। ओके, इसी तरह आप तीसरा आ जाएगा योग रूढ़। देखिए यहाँ पर जो जो टिक किया गया है ना, वो क्वेश्चन का जो पाँच फाइव नंबर जो क्वेश्चन होगा उसका देखिए यहाँ पर टिक किया गया है। ओके, इसको भी आप लोग ध्यान से देखते चलिए ताकि आप लोग को क्वेश्चन आंसर खोजने में दिक्कत ना हो। मैंने यहीं पर लगा दिया है। योग रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? दो या अधिक शब्दों अथवा शब्दांशों से बने ऐसे शब्द जो योग रूढ़ कहलाते हैं, जिनका अर्थ सामान्य न होकर विशेष होता है। कहने मतलब योग रूढ़ शब्द क्या है? दो या दो से दो या दो से अधिक शब्दों के योग से जो शब्द बनता है उसे योग रूढ़ कहते हैं। और इसके साथ ही यौगिक शब्द में तो कोई विशेष शब्द नहीं, विशेष शब्द नहीं होता है, लेकिन योग रूढ़ में विशेष शब्द होता है। सामान्य अर्थ न होकर वह क्या होता है, असामान्य अर्थ हो जाता है। कहने का मतलब जैसे आप लोग बहुव्रीहि समास पढ़ेंगे ना, बहुव्रीहि समास वैसा ही है कि दो शब्द मिलकर कोई तीसरा शब्द की उत्पत्ति होती है, जो कि विशेष होता है। जैसे कि चक्र प्लस धर, चक्रधर। चक्रधर का मतलब क्या होता है? श्री कृष्ण। ये क्या होता है? सामान्य शब्द नहीं है, सामान्य इस अर्थ नहीं इसका है, इसका मतलब क्या है? श्री कृष्ण भगवान। तो इसको कहते हैं योग रूढ़, जो कि सामान्य न होकर विशेष शब्द का रूप धारण कर लेते हैं योग रूढ़ शब्द में। ओके, इसी तरह से हम लोग पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर और भी है जो कि योग रूढ़ शब्द है, हिम प्लस आलय, हिम, हिम प्लस आलय मतलब हिमालय एक पर्वत का नाम है, हाँ, जो कि हमारे और नॉर्थ में पड़ता है। भारत का सबसे मतलब क्या है, ये मुकुट है, सिर मुकुट है हमारे मतलब देश का, क्या होता है, ये शान है।
एक दंत, एक प्लस दंत मतलब एक दंत, एक दंत किसको बोलते हैं? गणेश भगवान को। तो ये सामान्य नहीं अर्थ है, सामान्य शब्द नहीं है, ये विशेष शब्द है। पंक प्लस पंक प्लस जय पंकज, पंकज का मतलब कमल होता है, कमल किसमें खिलता है? कीचड़ में, तो ये भी विशेष शब्द है। तो ये क्या हो जाएगा? योग रूढ़ शब्द में आएगा। ओके, प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, एक विकारी शब्द, एक और अविकारी शब्द। विकारी शब्द किसे कहते हैं? विकारी शब्द हम वाक्य में प्रयोग करते समय जिन शब्दों के रूप में परिवर्तन हो सकता है उन्हें हम विकारी कहते हैं। मतलब वाक्य में प्रयोग करते समय जिस शब्द में परिवर्तन होता है, जिन शब्दों में परिवर्तन होता है उसे हम विकारी कहते हैं। और जिन शब्दों का जो और जो शब्द वाक्य में प्रयोग होते हैं किंतु उनके शब्द में कोई परिवर्तन नहीं होता है, और मतलब कहने मतलब सामान्य मतलब जिन शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं होता है वाक्य में, वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। ओके, देखिए यहाँ पर कितना सुंदर सजाया हुआ है। इस प्रकार हम लोग पढ़ लिए शब्द के बारे में कितने कितने होते हैं। फिर एक अर्थ के आधार पर हम पढ़ेंगे। अर्थ के आधार पर यहाँ पर है अनेकार्थी है, पर्यायवाची है, विपरीतार्थक है, फिर अनेक के लिए एक शब्द है, समरूपी भिन्नार्थक है, ध्वन्यात्मक है, समूहवाची है, शब्द युग्म है। ये सारे क्या हैं? अर्थ के आधार पर है। ओके, यहाँ पर आप लोग पढ़ लीजिएगा घर पर, अब आप जान गए होंगे। इसको आप लोग ज़रूर पढ़िएगा, हाँ, इस पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इससे आप लोग का इनसाइड क्वेश्चन मिल जाएगा। अब इसमें मैंने टिक कर दिया था, आप लोगों को पहले ही बता दिया, जब मैं पढ़ा रही थी तो उस समय आप लोग ध्यान दिए होंगे। शब्द किसे कहते हो, मैंने टिक किया। शब्द पद कैसे बनता है? वर्णों से बनता है। तत्सम शब्द किस स्रोत से हिंदी में आए हैं? संस्कृत से। देख लीजिए ध्यान से इसको और कॉपी में लिख लीजिएगा। तद्भव शब्दों का निर्माण किन शब्दों से हुआ? तत्सम से हुआ। योग रूढ़ शब्द का उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए, मैंने वहाँ पर टिक किया था, और नहीं होगा तो आप लोग फिर उसको देख लीजिएगा फिर पीछे करके। अविकारी शब्दों को अविकारी क्यों कहते हैं? अविकारी शब्दों को अविकारी शब्द अविकारी इसलिए कहते हैं क्योंकि उनके शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं होता, इसलिए उसे अविकारी शब्द कहते हैं। या फिर मैंने वहाँ पर टिक कर दिया है क्वेश्चन नंबर सिक्स का। ओके, इसको क्या कहेंगे? रिक्त स्थानों की पूर्ति नीचे दिए गए उत्तरों में से कीजिए। जब शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है तो उसे क्या कहते हैं? पद। तद्भव शब्द तद्भव शब्द संस्कृत शब्दों से बिगड़ संवर कर बनते हैं। ओके, सही बात है। वाक्य में प्रयोग करने पर अविकारी शब्द ज्यों के त्यों रहते हैं। वाक्य में प्रयोग करने पर अविकारी शब्द ज्यों के त्यों, सही बात है। अविकारी मतलब जिस शब्द जि, जिस शब्द में कोई परिवर्तन नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? अविकारी शब्द। ओके, ये देखिए question number eight, question eight में क्या, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों से चुनिए। वर्षा का तद्भव क्या होगा? बारिश। आगे का तत्सम क्या होगा? अग्र। और झाड़ू किस प्रकार का शब्द है? देशज। मजदूर किस प्रकार का शब्द है? विदेशी। कॉलेज किस प्रकार का शब्द है? विदेशी। निम्नलिखित में से यौगिक शब्द छाटिए तथा उसे खाली बक्से में लिखिए। यौगिक शब्द कौन से हैं? रसोई घर, हथकड़ी है, फिर विद्यार्थी है। ओके, यहाँ पर मैंने टिक किया है, इसको देख लीजिए ध्यान से, इस करना है। फिर क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित तद्भव शब्दों के तत्सम रूप पर टिक्का से लगाना है। सोना का यहाँ पर तद्भव बताना है, मतलब जो अशुद्ध है। सोना का स्वर्ण होगा, स्वर्ण होगा। ये जो ये सारे जितने देख रहे हो ना, क ख ग घ, ये सब क्या है? तद्भव शब्द है, अशुद्ध है। इसमें हमको तत्सम जो शुद्ध शब्द उसको बताना है। सोना का स्वर्ण होगा, काम का कर्म, चांद का चंद्रमा होगा, घर का क्या होगा? गृह होगा। ओके, निम्नलिखित शब्दों में से ऋण यौगिक और योग ऋण शब्दों को छांट कर लिखना है। हिमालय क्या है? हिमालय योग ऋण है, जलाशय यौगिक है, मुख का ऋण होगा, फल ऋण है, पेड़ ऋण है, चिड़ियाघर यौगिक है, चारपाई यौगिक है, तिरंगा तिरंगा ऋण है, लाल किला यौगिक है, प्रधानमंत्री यौगिक है। ओके, यहाँ पर नीचे दिए गए शब्दों से संस्कृत, अंग्रेजी, उर्दू, अरबी, फारसी शब्दों को छांटकर उनके सामने उचित भाषा का नाम लिखना है। ठीक है, अमीर का क्या होगा? ये अमीर कौन सा शब्द है? अरबी है। किताब क्या है? फारसी है। रेडियो क्या विदेशी शब्द है। औलाद विदेशी है, पुस्तक विदेशी है, आदमी तद्भव है। ओके, तो आप लोग का इस तरह का क्वेश्चन आंसर भी हो गया। सो आप लोग का ये मेरे ख्याल से अच्छा चैप्टर चल रहा था। और इसके बाद आप लोगों का class-7 में कहानी है। नेक्स्ट वीडियो मेरा जो रहेगा कहानी पर रहेगा। सो आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स, और जो नहीं अगर आपको आएगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। सो आज के लिए इतना ही, thank you.